नमस्कार, Uttar Pradesh Times देख रहे हैं आप। आपके साथ मैं हूँ स्वाति सिंह। बदलाव की यात्रा में बदलते उत्तर प्रदेश में पिछले 24 घंटे में क्या कुछ हुआ, ये नजर डालते हैं। देश भर में लाखों लोग भारतीय रेलवे पर निर्भर हैं, जो घर से दूर नौकरी या पढ़ाई करने वालों के लिए सबसे बड़ा साधन है। पहले रेलवे यात्रियों को 120 दिन पहले तक का एडवांस टिकट बुकिंग की सुविधा थी, जिसे अब घटाकर 60 दिन कर दी गई है। ये नया नियम 1 नवंबर 2024 से लागू होगा, जिसका उद्देश्य यात्रियों को सुचारू यात्रा अनुभव प्रदान करना है। रेलवे के मुताबिक इस बदलाव का असर 31 अक्टूबर 2024 तक बुक की गई टिकटों पर नहीं पड़ेगा। ताज एक्सप्रेस, गोमती एक्सप्रेस जैसे स्पेशल ट्रेनों के लिए बुकिंग नियम पहले जैसे ही रहेंगे। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी कि UPPSC ने प्रतियोगी परीक्षाओं में पेपर लीक की घटनाओं पर रोक लगाने के लिए नया कदम उठाया है। अब हर परीक्षा केंद्र पर अलग-अलग रंग और कोड वाले प्रश्न पत्रों का उपयोग किया जाएगा। इसके तहत चार सेट प्रश्न पत्र तैयार किए जाएंगे, जिनमें से दो सेट का उपयोग परीक्षा के दिन किया जाएगा। ये व्यवस्था परीक्षाओं की निष्पक्षता सुनिश्चित करने के साथ-साथ गोपनीयता बनाए रखने में भी सहायक होगी। प्रिंटिंग प्रेस से लेकर परीक्षा केंद्र तक के सभी चरणों में प्रश्न पत्रों की गोपनीयता को बरकरार रखा जाएगा। और योगी सरकार ने उत्तर प्रदेश में निवेश को बढ़ावा देने के लिए प्रॉपर्टी मैनेजमेंट इन्फॉर्मेशन सिस्टम यानी कि PMIS की शुरुआत की है। इस प्रणाली के तहत निवेश मित्र प्लेटफॉर्म के साथ औद्योगिक प्राधिकरणों की वेबसाइटों को एकीकृत किया जाएगा, जिससे निवेशकों को सीधे जानकारी प्राप्त होगी। नोएडा और ग्रेटर नोएडा में इस सिस्टम को लागू करने से छियानवे हजार से अधिक प्रॉपर्टियों का विस्तृत डेटा उपलब्ध होगा। इसके साथ प्रॉपर्टी के पंजीकरण और अप्रूवल प्रक्रियाओं को पारदर्शी बनाने का काम भी होगा। उत्तर प्रदेश राजस्व परिषद ने लेखपाल भर्ती में दिव्यांगजनों के लिए आरक्षण का दायरा बढ़ाने का फैसला किया है। अब एक हाथ एक पैर से लाचार और बौने अभ्यर्थियों को भी आरक्षण का लाभ मिलेगा। इस नए प्रस्ताव के तहत करीब तिरपन सौ पदों पर भर्ती की जाएगी। पहले केवल चार श्रेणियों के दिव्यांगजन को आरक्षण का लाभ मिलता था, लेकिन अब तीन नई श्रेणियों को भी इसमें शामिल कर लिया गया है। इस बदलाव से दिव्यांगजनों को रोजगार के अवसर प्राप्त करने में सहायता मिलेगी। नोएडा के सेक्टर 126 स्थित एचसीएल टेक्नोलॉजी में 18 अक्टूबर को रोजगार मेला आयोजित किया जा रहा है। इस मेले में इंटरमीडिएट पास युवा भाग ले सकते हैं, जिन्होंने सीबीएसई बोर्ड से 70% और यूपी बोर्ड से 7% अंक प्राप्त किए हैं। चयनित उम्मीदवारों को प्रशिक्षण के बाद नौकरी का अवसर प्रदान किया जाएगा। इस मेले का उद्देश्य बेरोजगार युवाओं को रोजगार के अवसर प्रदान करना है और उनके करियर की शुरुआत में मदद करना है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। ऐसी और भी खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ और देखते रहें Uttar Pradesh Times.
हम हैं देश के दिल उत्तर प्रदेश की धड़कन, Uttar Pradesh Times.